हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके इग्नू एडमिशन फ़ी के बारे में, उसके आप किस तरह से रिफ़ंड ले सकते हैं या उसके अगेंस्ट जो पॉलिसी थी उसको जो है यूनिवर्सिटी ने चेंज कर दिया है, उसमें कुछ जो है मॉडिफिकेशंस की है। सो उसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो होने वाली है। सो मेक श्योर इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो फ्रेंड्स देखिए, मैंने जो इग्नू की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन करनी है जो कि आपके एडमिशन फ़ीस से रिलेटेड होने वाला है कि वो किस तरह से आप रिफंड ले सकते हैं, क्या क्या कंडीशंस उसमें जो है होने वाली है या फिर उस पॉलिसी को जो पहले पॉलिसी थी उसको जो है मॉडिफाई कर दिया गया है। आप जो है यहाँ पे चेक कर सकते हैं, डेट की मैं बात करूँ छः पाँच दो हज़ार चौबीस, यानी कि अभी ही नोटिस ये रिलीज़ किया गया है। तो देखिए आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे जो है इस पॉलिसी को मॉडिफाई किया है। सबसे पहला पॉइंट जो ए नंबर पॉइंट लिखा गया है आपका, वो ये लिखा गया है कि रजिस्ट्रेशन फ़ी आपकी नॉन रिफंडेबल होती है। तो जब भी आप एडमिशन लेते हैं, जो भी आप अपनी रजिस्ट्रेशन फ़ी पे करते हैं उसको जो है रिफ़ंड नहीं किया जाएगा किसी भी केस में। नीचे हम बात करते हैं बी पॉइंट की, तो अगर आप एडमिशन कंफर्मेशन से पहले रिफ़ंड लेते हैं तो आपको जो है पूरी फ़ी रिफ़ंड कर दी जाएगी। ये चीज़ देखिए क्लियरली यहाँ पे लिखा गया है कि अगर आपका कंफर्म अभी एडमिशन नहीं हुआ है, उससे पहले आप जो है अपना एडमिशन कैंसिल करते हैं या फिर आपने रिफ़ंड के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी जो है फ़ी रिफ़ंड आपको कर दी जाएंगी, लेकिन उसमें भी रजिस्ट्रेशन फ़ी आपकी रिफ़ंड नहीं की जाएंगी। जो भी आपने एडमिशन फ़ी भरी, भरी होंगी उसको जो है आपको रिफ़ंड कर दिया जाएगा अगर आप एडमिशन से कंफर्मेशन से पहले जो है रिफ़ंड के लिए अप्लाई करते हैं। सी पॉइंट में यहाँ पे लिखा गया है कि अगर आप कंफर्मेशन के बाद जो है कैंसिलेशन रिक्वेस्ट आपकी आती है तो उस केस में आपकी पंद्रह परसेंट प्रोग्राम फ़ी को कैंसिल कर दिया जाएगा, जिसमें मैक्सिमम जो है टू थाउजेंड रुपीज़ होने वाला है, यानी कि दो हज़ार से ऊपर जो है वो अमाउंट नहीं जा सकता है। अगर वो दो हज़ार से कम होगा तो फिफ्टीन परसेंट जो भी आपका प्रोग्राम फ़ी का अमाउंट होगा वो जो है डिडक्ट किया जाएगा अगर आपका एडमिशन कंफर्म हो चुका है इग्नू में। तो उसके बाद देखिए डी पॉइंट की अगर हम बात करते हैं तो स्टूडेंट्स को ये बताया गया है कि जिन्होंने भी सॉफ्ट कॉपी के लिए अप्लाई किया था उनकी भी फ़ी को जो है रिफ़ंड कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन फ़ी जो है आपकी काटी जाएंगी, जो कि आपके फर्स्ट पॉइंट में भी मेंशन किया गया था। और भी यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे जिन्हों जिन भी स्टूडेंट ने एग्जाम्पशन के लिए अप्लाई किया था उन स्टूडेंट्स की भी रजिस्ट्रेशन फ़ी जो है छोड़ के डेवलपमेंट फ़ी को जो है रिफ़ंड कर दिया जाएगा। सेम चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। नीचे अगर आप एफ पॉइंट पे आते हैं तो यहाँ पे देखिए क्लियरली लिखा गया है no refund of fee will be admissible after sixty days of the closing date of admission. साठ दिन के बाद कोई भी स्टूडेंट अगर रिप्लाई रिफ़ंड के लिए अप्लाई करेगा, कैंसिलेशन के लिए अप्लाई करेगा, तो उस चीज़ को जो है आपको रिफ़ंड नहीं दिया जाएगा। तो अगर कोई भी स्टूडेंट है जो अभी चाहता है अपने एडमिशन लेने के बाद कैंसिल करवाना, तो ये सारी डिटेल्स उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है कि आपको किस तरह से क्या इस कौन सी फ़ी रिफ़ंड होगी। रजिस्ट्रेशन फ़ी किसी भी केस में आपको रिफ़ंड नहीं की जाएंगी। अगर आपका एडमिशन कंफर्म नहीं हुआ है तो आपको जो है पूरा रिफ़ंड मिल जाएगा प्रोग्राम फ़ी का, लेकिन अगर आपका एडमिशन कंफर्म हो चुका है तो fifteen percent maximum two thousand rupees यहाँ पे कैप भी किया गया है, उसको जो है डिडक्ट किया जाएगा।
जो भी आपने सॉफ्ट कॉपी ली है उसका रिफंड आपको मिल जाएगा। कोई भी एग्जाम्पशन वाला स्टूडेंट है तो उसमें आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी छोड़ के डेवलपमेंट फ़ी का जो है वापस मिल जाएगा और साठ दिन के बाद कोई भी रिफंड आपको जो है नहीं दिया जाए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस है सभी स्टूडेंट्स के लिए। I hope आप सभी को आज की वीडियो पसंद आएगी।